विद्यालय या पाठशाला वह स्थान है जहाँ शिक्षा ग्रहण की जाती है। विद्यालय एक ऐसी संस्था है जहाँ बच्चों के शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक और नैतिक गुणों का विकास होता है। प्राचीन भारत में विद्यालय गुरुकुल के रूप में होते थे। ये अक्सर गुरु के घर या किसी मठ में होते थे। मुगलों के जमाने में बच्चों को शिक्षित करने के लिए मदरसों का आरंभ किया गया। इसके बाद ब्रिटिश साम्राज्य में क्रिश्चियन मिशनरी और आवासीय विद्यालय खोले गए। जैसे जैसे ये प्रसिद्ध हुए तो कुछ विद्यालय खोले गए। आज ज्यादातर विद्यालयों में पढ़ाई लिखाई के दौरान अनुशासन और पाठ्यक्रमों में अंग्रेजी नियमों का पालन किया जाता है। लेकिन आज 21वीं सदी में राजधानी जयपुर के जाहोता क्षेत्र में एक ऐसा विद्यालय है जो बच्चों में पढ़ाई लिखाई के साथ साथ संस्कार की सीख भी देता है। जी हाँ, ये है ब्राइट पब्लिक स्कूल। स्कूल के नाम से जरूर अंग्रेजीपन झलक रहा है, लेकिन यहाँ के बच्चों को विद्यालय प्रशासन द्वारा पढ़ाई के साथ साथ धर्मशास्त्र, कानून, खगोल, एस्ट्रोनॉमी, आचार विचार, जीव चिकित्सा विज्ञान और धर्म के बारे में सिखाया और पढ़ाया जाता है, ताकि बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ संस्कार भी मिलते रहे। विद्यालय के संचालक रतनलाल यादव ने बताया कि आजकल के माता-पिता दोधारी तलवार हो गए हैं। अगर बच्चों को भौतिक संसाधनों से वंचित रखा जाए या कुछ सीमाएं बना दी जाए तो वे मन में माता-पिता के प्रति द्वेष पैदा कर लेते हैं। अगर बच्चों को सारे सुख सुविधाएं दी जाए तो वे अपनी सीमाओं को नहीं पहचानते हैं और ऐसा कारनामा कर गुजरते हैं जो समाज की नजरों में हिमाकत और मनमानी कहलाता है। ऐसे में माता-पिता के साथ विद्यालय परिवार भी ये प्रयास करता रहता है कि कैसे संतुलन बनाए कि बच्चे खुश भी रहें, साथ ही अच्छे बुरे की पहचान भी कर सके। चुनौती कठिन है, लेकिन समस्या के साथ समाधान भी मौजूद है। उन्होंने बताया कि हम असेंबली के दौरान ऐसी क्रियाएं करवाते हैं जिसमें बच्चों को सकारात्मकता मिले। मंगलवार और शनिवार को स्कूल में असेंबली के दौरान बच्चों को हनुमान चालीसा के साथ-साथ राम नाम का जाप कराया जाता है। वहीं उन्होंने बताया कि हमारे स्कूल में गुड मॉर्निंग और गुड आफ्टरनून की जगह राधे राधे अभिवादन के रूप में बच्चों को सिखाया जाता है। उन्होंने बताया कि हम बच्चों को जैसे संस्कार देंगे वे संस्कार लौट कर आते हैं, इसलिए हम बच्चों में शुरुआत से संस्कार का बीज डालते हैं जो पेड़ बनकर परिवार के साथ समाज में सभ्यता का गुण भरते हैं। जब कोई भी बच्चा स्कूल की तरफ अपना पहला कदम बढ़ाता है तो उसे पता नहीं होता कि वो जीवन की सबसे अच्छी और महत्वपूर्ण जगह पर जा रहा है। किसी भी बच्चे का व्यक्तिगत निखारने के लिए और उसका भविष्य संवारने के लिए स्कूल की भूमिका सर्वाधिक होती है। स्कूल एक ऐसी जगह होती है जहाँ बच्चों का सामाजिक विकास तेजी से होता है। वैसे तो समाजीकरण के मामले में घर को सबसे बड़ा माना जाता है, जहां पर बच्चा प्राथमिक स्तर पर सब कुछ सीखने लगता है, लेकिन इसके बाद स्कूल उसे ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म के रूप में मिलवाता है जिसके ज़रिए उसका विकास होता है। वहीं विद्यालय के एक वरिष्ठ शिक्षक बताते हैं कि वे दिन कितने सही थे जब संयुक्त परिवार में बच्चे अपने आप ही पलते थे और जब कुछ खास चाहिए होता था तभी माता-पिता के पास आकर कुछ मांग करते थे, नहीं तो दादा-दादी की कहानियां व उपदेश, बुआ की प्यार में प-, पड़ी फटकार, बड़ी माँ का दुलार और चाचा से बाल जिज्ञासाओं के मिले जवाब उन्हें सही रास्ता दिखा देते थे। लेकिन धीरे-धीरे समय बदलता गया और आज बच्चे की परवरिश में माता-पिता के साथ-साथ ब्राइट पब्लिक स्कूल जैसे संस्कारों की एक बहुत अहम भूमिका होती है। शिक्षा व्यक्तिगत होना चाहिए, हालांकि सीखना सामाजिक है। सभी शिक्षार्थी व्यक्ति है, प्रत्येक बच्चा अद्वितीय है और अलग-अलग तरीकों से सीखता है। इस प्रकार स्कूल शिक्षा बच्चों को उनके भीतर अद्वितीय दुनिया के बारे में जानने और उनके आसपास की दुनिया में अपना रास्ता बनाने में सक्षम बनाती है।